सो हेलो गाइस, चलिए आज बात करते हैं साउथ कैंपस के कॉलेज के बारे में जिसका नाम है Ram lal anand college, राइट। हम इस वीडियो में पूरा कॉलेज रिव्यू करेंगे, बात करेंगे कोर्सेज के बारे में, Fees स्ट्रक्चर के बारे में, Placement के बारे में, कैसा वहाँ का इंफ्रास्ट्रक्चर है, क्या क्या फैसिलिटीज आपको कॉलेज में मिल जाती है, तो पूरा यहाँ पे डिटेल में रिव्यू करेंगे Ram lal anand college को, राइट। सो अगर आप इस कॉलेज में एडमिशन लेना चाहते हो तो ये वीडियो काफी इंपॉर्टेंट आपके लिए भी हो सकती है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं Ram lal anand college के बारे में, जो कि आपका स्टैब्लिश्ड हुआ था 1964 में। अगर हम बात करें कि डीयू ने इसे टेक ओवर कब किया था, तो वो था आपका 1973 में डीयू ने इसे टेक ओवर किया था, यानी डीयू का एक कॉलेज बना था 1973 में, राइट। अगर हम बात करें कॉलेज की तो Ram lal anand के नाम से ही कॉलेज को नाम दिया गया है, Shri Ram lal anand college. And facilities की बात करें तो यहाँ पे काफी सारी फैसिलिटीज आपको मिल जाती है, लाइक जैसे गर्ल्स कॉमन रूम है, उसके अलावा लाइब्रेरी है, कैंटीन है, मेडिकल रूम है, तो काफी सही फैसिलिटीज आपको मिल जाती है, बढ़िया क्लासरूम्स आपको मिल जाते हैं। सो अगर आप इस कॉलेज में एडमिशन लेना चाहते हो या डीयू के किसी भी कॉलेज में आप एडमिशन लेना चाहते हो, उसकी प्रिपरेशन करना चाहते हो, तो CUET की प्रिपरेशन हम आपकी बिल्कुल अच्छे से करवाते हैं, राइट। अगर आप CUET की प्रिपरेशन करना चाहते हो, आप डीयू किसी भी कॉलेज में एडमिशन लेना चाहते हो, तो आपको एक नीचे व्हाट्सअप नंबर दिख रहा होगा, इस पर सिर्फ आपको हेलो सेंड करना है एंड कोर्स की जितनी भी डिटेल्स है सभी आपको शेयर कर दी जाएंगी। साथ में आपको demo videos मिल जाएंगी एंड अगर आपको demo videos अच्छी लगती हैं तो आप भी हमारे साथ इनरोल कर सकते हो एंड आज से ही अपनी जो प्रिपरेशन है वो स्टार्ट आप कर सकते हो, राइट। एंड चलिए अब बात करते हैं कॉलेज के इंफ्रास्ट्रक्चर के बारे में। तो देखिए यहाँ पे आपको जैसे गर्ल्स कॉमन रूम है, कैंटीन है, कंप्यूटर लैब है, मेडिकल फैसिलिटीज है, उसके अलावा लाइब्रेरी, स्पोर्ट्स एंड काफी सारी फैसिलिटीज आपको इस कॉलेज में देखने को मिल जाएंगी, राइट। अगर थोड़ा डिटेल में बात करें तो सबसे पहले बात करते हैं हम लाइब्रेरी की, जहां पे आपको 120 सीटिंग कैपेसिटी के साथ fully AC and spacious library देखने को मिल जाएगी, जहां पे आपको पढ़ने के लिए जर्नल्स है, मैगजीन्स एंड काफी सारी बुक्स आपको यहाँ पे पढ़ने को मिल जाएंगे, राइट। साइड में आपको फोटो दिख रही होगी, ये भी Ram lal anand college है उसी की लाइब्रेरी की फोटो है। तो आप लाइब्रेरी से भी आइडिया लगा सकते हो कि कितनी थाउजेंड्स ऑफ बुक्स आपको यहाँ पे पढ़ने को मिल रही होंगी। सो इस तरह से लाइब्रेरी काफी बढ़िया है। सो काफी सारा स्टडी मटेरियल आपको यहाँ पे पढ़ने को मिल जाता है, राइट। एंड उसके बाद बात करें हम यहाँ पे आपके स्पोर्ट्स की, तो देखिए स्पोर्ट्स में काफी सारे इंडोर एंड आउटडोर गेम्स आपको देखने को मिल जाते हैं। लाइक अगर हम बात करें यहाँ पे तो इंडोर गेम्स में आप चेस, टेबल टेनिस, उसके अलावा योग एंड काफी सारे गेम्स कर सकते हो। एंड बात करें आउटडोर गेम्स की तो यहाँ पे फुटबॉल, वॉलीबॉल, उसके अलावा बैडमिंटन कोर्ट, तो काफी सारे स्पोर्ट्स में आप यहाँ पे पार्टिसिपेट कर सकते हो, राइट। तो स्पोर्ट्स की फैसिलिटीज काफी सही है कॉलेज की। एंड इसके बाद बात करें अगर हम कोर्सेज की, अगर आप किसी भी कॉलेज में एडमिशन लेना चाहते हो तो सबसे पहले आपको देखना होगा कि पर्टिकुलर कॉलेज आपको वो कोर्सेज ऑफर कर भी रहा है या नहीं। तो राइट, हम कोर्सेज की बात करें तो यहाँ पे आप बीए प्रोग्राम कर सकते हो, कंप्यूटर एप्लीकेशन आप कर सकते हो एंड ऑनर्स में आप इंग्लिश कर सकते हो, Hindi, history, political science and एक जो कोर्सेज है वो है बीए ऑनर्स हिंदी पत्रकारिता एवं जनसंचार। तो ये कोर्स थोड़ा सा अलग है, बहुत कम कॉलेज जो है वो एक ऐसे कोर्सेज ऑफर करते हैं, तो आप ये कोर्सेज भी यहाँ से कर सकते हो। उसके अलावा बीकॉम आप कर सकते हो, बीकॉम ऑनर्स है, बीएससी ऑनर्स जियोलॉजी है, बीएससी ऑनर्स है, माइक्रोबायोलॉजी है, बीएससी ऑनर्स स्टैटिक्स है, बीएससी ऑनर्स मैथमेटिक्स है एंड उसके अलावा बीएमएस भी आप यहाँ से कर सकते हो, राइट। एंड उसके अलावा दो तीन कोर्स कॉम्बिनेशंस भी आप यहाँ से कर सकते हो, like history plus political science आप कर सकते हो, कंप्यूटर एप्लीकेशन प्लस इकोनॉमिक्स आप कर सकते हो एंड इकोनॉमिक्स प्लस मैथमेटिक्स आप यहाँ से कर सकते हो, राइट। तो कोर्स आपको काफी सारे यहाँ पे ऑफर हो जाते हैं, आप कोई भी कोर्स आप यहाँ से कर सकते हो। एंड इसमें से अगर कोई कोर्स करना चाहते हो तो उसकी Fees की अगर हम बात करें यहाँ पे तो Fees स्ट्रक्चर इसका काफी सही है, ज्यादा Fees नहीं है यहाँ पे। आप बीए ऑनर्स इंग्लिश से करना चाहते हो तो भी आपकी ट्वेल्व थाउजेंड सेवन हंड्रेड Fees होगी। उसके अलावा अगर आप हिंदी या हिस्ट्री से करना चाहते हो या पॉलिटिकल साइंस आप करना चाहते हो तो सेम Fees आपकी रहेगी, राइट। उसके अलावा अगर आप करना चाहते हो बीए ऑनर्स से हिंदी पत्रकारिता एवं जनसंचार आप करना चाहते हो कोर्स, तो उसकी Fees थोड़ी सी ज्यादा है, थर्टी टू थाउजेंड नाइन हंड्रेड इसकी Fees है। अगर आप बीकॉम करना चाहते हो तो सिक्सटीन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड Fees है। अगर आप बीकॉम ऑनर्स करना चाहते हो तो भी सेम Fees है। अगर आप बीएससी कंप्यूटर साइंस से करना चाहते हो तो जो आपकी Fees होगी वो होगी sixty seven thousand nine hundred sixty. अब देखिए बीएससी की Fees थोड़ी सी ज्यादा हो जाती है क्योंकि इसमें लैब वगैरह आ जाती है आपकी, तो इसलिए Fees भी थोड़ी सी और कोर्सेज के मुकाबले थोड़ी सी ज्यादा Fees रहती है बीएससी के कोर्सेज की। एंड इसके बाद बात करें हम बीएससी अगर आप ऑनर्स से जियोलॉजी करना चाहते हो तो twenty five thousand nine hundred fees रहेगी, माइक्रोबायोलॉजी की सेवनटीन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड है। उसके अलावा पॉलिटिकल साइंस प्लस हिस्ट्री की जो आपकी Fees है वो है ट्वेल्व थाउजेंड सेवन हंड्रेड। बीएमएस की जो आपकी Fees है वो है आपकी twenty eight thousand six hundred thirty. तो Fees स्ट्रक्चर आप यहां से देख सकते हो। वीडियो को आराम से पोस्ट करके स्क्रीनशॉट लेके आप कोर्सेज एंड उसका Fees स्ट्रक्चर आप बिल्कुल आराम से यहां से देख सकते हो, राइट। तो आपको पता चल जाएगा कि आप इस कॉलेज में एडमिशन ले सकते हो या नहीं ले सकते, आप इस कॉलेज की Fees पे कर सकते हो या नहीं कर सकते, राइट। एंड चलिए इसके बाद बात करते हैं Placement की। तो देखिए Placement की अगर हम बात करें तो अब पथवे करके एक Placement सेल इनकी जो कि the career counselling and placement cell है। एंड बात करें कि लास्ट ईयर की Placement की जो हाईएस्ट इनका जो Placement था वो था सिक्स टू सेवन एलपीए का। अगर एवरेज की बात करें तो फोर एलपीए की इनकी एवरेज Placement थी एंड लोएस्ट जो थी वो थी टू से फोर एलपीए तक की। तो Placement आपको ठीक ठाक यहाँ पे देखने को मिल रही होगी। लेकिन अगर आप एक सही कॉलेज से आप ग्रेजुएशन करना चाहते हो, आप अपनी ग्रेजुएशन एक अच्छे कॉलेज से करना चाहते हो तो आप इस कॉलेज में एडमिशन ले सकते हो, राइट। एंड बात करें कंपनीज की तो यहाँ पे देखिए एचडीएफसी बैंक है, न्यू दिल्ली टाइम्स है एंड उसके अलावा काफी सारी और भी कंपनीज इस कॉलेज में Placement के लिए हर साल आती हैं। तो Placement भी आप इस कॉलेज से ठीक ठाक ले सकते हो। एंड ग्रेजुएशन आप अपना कोर्स करना चाहते हो, ग्रेजुएशन अपनी करना चाहते हो किसी बढ़िया कॉलेज से, तो भी आप इस कॉलेज में एडमिशन ले सकते हो, राइट। सो चलिए अब बात करते हैं एडमिशन प्रोसेस की कि अगर आपको इस कॉलेज में एडमिशन लेना है, डीयू के किसी भी कॉलेज में आप एडमिशन लेना चाहते हो तो उसका एक प्रोसेस होता है। वो प्रोसेस क्या है उसके बारे में इस वीडियो में बात कर लेते हैं। तो सबसे पहले आपको एक एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना होगा, राइट। उसके बाद उसका एडमिट कार्ड आएगा। एडमिट कार्ड में आपको पता चलेगा कि आपको एंट्रेंस एग्जाम कब देना है, कहां देना है। एंड उसके बाद होता है आपका एंट्रेंस एग्जाम, राइट। आपको CUET का एंट्रेंस एग्जाम देना होता है, उसके आपको प्रिपरेशन आपको करनी होगी, उसकी प्रिपरेशन हम करवाते हैं।
डीयू का एक एप्लीकेशन फॉर्म आपको फिल करना होता है, उसी के बाद आपका एडमिशन होता है किसी भी कॉलेज में। सो उसके बाद प्रेफरेंस आती है, सीट अलॉट होती है एंड फाइनल सिलेक्शन आपका होता है। तो ये कुछ एक स्टेप्स होते हैं जो आपको फॉलो करने होते हैं एडमिशन के लिए। आप किसी भी कॉलेज में अप्लाई करोगे तो आपको स्टेप फॉलो करने होंगे, राइट। सो आई होप कि आपको चीजें यहाँ पे क्लियर हो चुकी होंगी जितने भी हमने इस वीडियो में बात की। फिर भी आपको कोई डाउट रहता है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। सो अगर आप डीयू में एडमिशन लेना चाहते हो, अंडर ग्रेजुएशन कोर्सेज करना चाहते हो, आप बीएमएस आप करना चाहते हो इस कॉलेज से, तो आप आज से हमारे साथ अपनी प्रिपरेशन कर सकते हो। हम आपकी CUET की प्रिपरेशन भी करवाते हैं एंड बीएमएस की प्रिपरेशन भी हम आपकी करवाते हैं, राइट। सो अगर आप किसी भी कॉलेज में एडमिशन लेना चाहते हो, आप CUET की प्रिपरेशन करना चाहते हो या फिर आप बीएमएस की प्रिपरेशन करना चाहते हो, तो आज से ही आप हमारे साथ अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट कर सकते हो। आपको नीचे एक व्हाट्सएप नंबर दिख रहा होगा, इस पर सिर्फ आपको हेलो सेंड करना है एंड कोर्स की सारी डिटेल्स आपको शेयर कर दी जाएंगी। साथ ही आपको demo videos मिल जाएंगी। अगर आपको demo videos अच्छी लगती हैं तो आप भी हमारे साथ इनरोल कर सकते हो एंड अपनी प्रिपरेशन आज से ही स्टार्ट कर सकते हो, राइट। एंड कोर्स में आपको वीडियो लेक्चर्स मिल जाते हैं बेसिक से लेकर एडवांस तक के, टॉपिक टेस्ट आपको मिल जाते हैं, मॉक टेस्ट मिल जाते हैं, सभी एंट्रेंस एग्जाम के Doubt solving टीम आपकी हेल्प करती है, ई बुक्स मिल जाती हैं जीके वर्बल एंड एलआईडीआई क्वांट्स की, एंड स्टडी का पूरा प्लान आपको मिल जाता है, राइट। तो इस तरह से आप एक अच्छे कॉलेज में एडमिशन ले सकते हो नेक्स्ट ईयर अपनी प्रिपरेशन आज से स्टार्ट करके, राइट। सो आई होप कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा क्योंकि ऐसी और भी काफी सारी वीडियो चैनल पर आती रहेंगी। सो, आज के लिए इतना ही, जल्दी मिलते हैं एक और ऐसे ही वीडियो के साथ, तब तक के लिए शुक्रिया।